हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे इस नॉलेज से भरे चैनल में जिसका नाम है SNS Market Gyan. इस SNS Market Gyan के चैनल में मैं आपके साथ शेयर करता हूं डेली बेसिस पे मॉर्निंग में pre market summary. तो आज की pre market summary start करने से पहले मैं आपसे फिर से रिक्वेस्ट कर लेता हूं, मेरे वीडियो पे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ में जो बेल आइकन का बटन है वो भी आप दबा दीजिए ताकि ऐसी और वीडियोस मैं आपके लिए बनाता रहूँ और आपको नोटिफिकेशन से भेजता रहूँ। तो चलो दोस्तों, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि दोस्तों अब आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं, 14 जुलाई है, before the bell pre market summary में आपको मॉर्निंग एट ओ क्लॉक का डेटा मैं आपके साथ शेयर करने आया हूं। इसके अंदर सबसे पहले हम बात करेंगे मार्केट के इंडियन इंडाइसेस की, जिसके अंदर NIFTY50 आप देख सकते हैं 15812 के अराउंड ये कल क्लोज हुआ था। इसमें 119 प्लस पॉइंट्स आए थे। NIFTYNEXT50 जो कि माइनस में बंद हुआ था 75 points, NIFTYMIDCAP50 18 point के साथ पॉजिटिव में बंद हुआ है। बैंक निफ्टी 474 पॉइंट पॉजिटिव के साथ बंद हुआ है, 35673 के अराउंड 1.3% का इसमें चेंज आया था। अगर हम SENSEX की बात करें तो इसके अंदर भी 400 पॉइंट्स अराउंड का पॉजिटिव में बंद हुआ था, जो कि 52769 के अराउंड बंद हुआ था और इसके अंदर भी 0.76% का चेंज आया है। इंडियन इंडाइसिस आपने देख लिए हैं। इसके बाद अगर हम ग्लोबल इंडाइसिस की तरफ बढ़ते हैं तो ग्लोबल इंडाइसिस में जो कल यूएस की मार्केट थी NASDAQ, वो आप देख सकते हैं 14677 के अराउंड पे क्लोज हुई थी, माइनस फिफ्टी फाइव पॉइंट्स आए थे और जो इसके अंदर चेंज रहा है वो zero point minus three eight percent का रहा है। अगर FTSE, CAC, DAX देखते हैं तो ये भी तीनों मार्केट कल माइनस में बंद हुई थी। इसमें भी ज़्यादा गैप अप नहीं आया था, ओनली वन पॉइंट के अराउंड का इसमें माइनस में आया था तीनों के अंदर, और जो चेंज आया है वो भी तीनों के अंदर इक्वली आया है 0.01% का माइनस में। अगर हम देखते हैं हमारा जो SGX NIFTY है, सिंगापुर निफ्टी है, वो 15794 के अराउंड चल रहा है, माइनस फोर्टी पॉइंट्स में ही चल रहा है और इसके अंदर जो चेंज आ रहा है माइनस zero point two six percent का चेंज आ रहा है। इसके बाद अब हम अगर एनएससी के टॉप गेनर टॉप लूजर की तरफ चलते हैं तो टॉप गेनर में आप आईसीआईसीआई बैंक देख सकते हैं, ग्रासिम देख सकते हैं, एचडीएफसी देख सकते हैं, एक्सिस बैंक देख सकते हैं और एसबीआई लाइफ देख सकते हैं। तो ये सारे stocks कल टॉप गेनर में टॉप कर रहे थे बिकॉज ये पॉजिटिव चल रहे थे। जैसे आईसीआईसीआई बैंक 2% में प्रॉफिट में चल रहा था, ग्रासिम भी 2.66% ऊपर चल रहा था, एचडीएफसी भी 2.63% ऊपर चल रहा था और एसबीआई लाइफ भी 2% के अराउंड ऊपर चल रहा था। तो जो भी stocks थे सारे जो टॉप गेनर में कल टॉप कर रहे थे वो अराउंड 2% के अराउंड अप में चल रहे थे। और इसी तरह अगर टॉप लूजर में देखें तो अदानी पोर्ट से जो नेगेटिव चल रहा था माइनस टू परसेंट के अराउंड में, doctor Reddy one percent, H D L sex भी वन परसेंट, टाटा कंज्यूमर भी zero point six three percent, Tech Mahindra भी 0.59% के अराउंड माइनस में ही चल रहे थे। आप देख सकते हैं टॉप लूजर में टॉप कर रहे थे बिकॉज ये नेगेटिव में थे। इसके बाद टॉप गेनर और टॉप लूजर के बाद अगर हम NIFTY50 के एडवांस डिक्लाइन की तरफ बढ़ते हैं तो जिसमें आप देख सकते हैं एडवांस 34 है टोटल, डिक्लाइन जो है वो 16 है। एडवांस और डिक्लाइन का आप रेशियो देख सकते हैं मेरे स्क्रीन पे जो 68% के अराउंड आ रहा है। तो आपने एडवांस डिक्लाइन के बेसिस पे देख लिया कि कल 34 स्टॉक जो पॉजिटिव रहे थे, इसकी वजह से निफ्टी भी कल काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव में बंद हुआ था। अगर इसके बाद हम एम सिक्स डेटा की तरफ बढ़ते हैं जो रात को कल मार्केट बंद हुई थी, गोल्ड के अंदर 100 पॉइंट्स का उछाल आया है, सिल्वर के अंदर माइनस थ्री थर्टी पॉइंट्स आए हैं, कॉटन के अंदर 10 पॉइंट्स प्लस में हुआ है, क्रूड ऑयल में भी 122 पॉइंट्स ऊपर गया है ये।
Natural gas minus two point six के अराउंड ये बंद हुआ है। तो इसके अंदर ये चेंज आया था, ये मैंने आपको पॉइंट्स में बताया, जो आप मेरी स्क्रीन पे भी देख सकते हैं एंड रीड आउट भी कर सकते हैं। अगर एमसीएक्स डेटा के बाद अब हम पाइवट डेटा की तरफ बढ़ते हैं तो जिसके अंदर आप देख सकते हैं जो निफ्टी है, बैंक निफ्टी है, 15650 की कॉल जो नियरली एक्सपायरी की है, 15900 की पुट वो भी नियरली एक्सपायरी की। इनके मैंने आपको pivots R one, R two, S one, S two यहाँ पे दिए हैं, जिनके बेसिस पे आप आज के स्टॉप लॉस या टारगेट सेट कर सकते हैं और आप ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो ये वाला जो स्लाइड है ये आपके बहुत काम आने वाला है, इसको आप बिल्कुल ध्यान से देखिए और आप इसको नोट डाउन भी कर सकते हैं या वीडियो पॉज करके आप इसको नोट डाउन करके या स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। इसके अलावा आज कौन से स्टॉक्स हैं जिनका रिजल्ट आने वाले हैं तो उसकी भी मैंने लिस्ट यहाँ पे मेंशन कर दी है। जैसे फाइव पैसा कैपिटल है, अधेसर है, भक्ति जेम है, क्राफ्ट्समैन है, दूधला डेयरी है, ईसर है, जीजीएल ऐसे बहुत सारे स्टॉक्स हैं जिसमें इन्फोसिस भी आता है, इनके आज रिजल्ट आने वाले हैं और आप लिस्ट देख सकते हैं कितने बजे ये रिजल्ट आएंगे वो भी मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया। इसमें बहुत सारे स्टॉक्स जो हैं काफ़ी छोटे रुपीज़ के भी हैं जिनका अभी सीएमपी बहुत कम चल रहा है और बहुत सारे स्टॉक्स ऐसे हैं जो कभी हाई रेट में भी चल रहे हैं, जैसे अट्ठाईस सौ के अराउंड चल रहा है एल एन टी का स्टॉक। तो इस तरह के स्टॉक्स भी इसमें मेंशन है। तो अगर आप इन स्टॉक्स में ट्रेडिंग करने वाले हैं तो काफ़ी सोच समझ के कीजिएगा, क्योंकि आज जिनके रिजल्ट आएंगे तो इनमें काफ़ी ज़्यादा ऊपर नीचे हो सकता है, ज़्यादा मूवमेंट होने के इसमें चांसेस हैं। इसके बाद अब हम एफ आई डेटाज और डी आई डेटाज की तरफ बढ़ते हैं। एफ आई डेटाज में आप देख सकते हैं जो एफ आई का नेट बॉट रहा है वो 113.83 करोड़ का रहा है और डी आई का जो नेट परचेज रहा है वो भी 344.19 करोड़ के अराउंड रहा है। तो ये जो डेटा मैं आपको दिखा रहा हूँ 13 जुलाई का है और एन एस ई की वेबसाइट से लिया गया है। एफ आई डेटा और डी आई डेटा के बाद अब हम बढ़ते हैं stock news की तरफ। कल कौन से ऐसे स्टॉक्स थे जो कल न्यूज़ में थे, जो कल टॉप कर रहे थे, वो मैं आपको यहाँ पे मेंशन कर रहा हूँ। जैसे माइंडट्री का आप स्टॉक देख सकते हैं, कल इसका रिजल्ट आया था। सबसे नीचे आप देख सकते हैं टाटा मेटालिक्स, कल ये भी न्यूज़ में रहा था और इसका कल रिजल्ट आया था, इस वजह से न्यूज़ में था। अदानी एंटरप्राइजेस ने कल टेक ओवर कर लिया है मुंबई एयरपोर्ट पे और वो इसको अब ऑपरेट करेगा, तो ये इस वजह से कल न्यूज़ में था। तो ये सारे स्टॉक जो न्यूज़ में थे मैं आपको पूरा पढ़ के नहीं बता रहा हूँ, आप खुद से रीड आउट कर सकते हैं। वीडियो ज़्यादा लेंदी ना हो और बहुत अभी जल्दी मार्केट भी ओपन होने वाला है, इससे मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा आप खुद से रीड आउट कर सकते हैं और आपको अंदाज़ा लगा सकते हैं कि स्टॉक्स कल क्यों न्यूज़ में थे। देन इसके बाद सबसे लास्ट में अब हम बढ़ते हैं हमारा निफ्टी पे क्या व्यू है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं अभी जो नेगेटिव चल रहा है SGX Nifty साफ साफ इंडिकेट कर रहा है कि आज की इंडियन मार्केट भी नेगेटिव ओपन होगी। एनएसई का निफ्टी 50 है वो भी नेगेटिव में ओपन होने के चांसेस है माइनस फोर्टी पॉइंट्स के साथ। तो दोस्तों ये था मेरा आज का निफ्टी पे व्यू। दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो। आज के वीडियो में आपने देखा मार्केट के कुछ ऐसे डेटास जो आपको जानने बहुत जरूरी थे। अगर आज आप ट्रेडिंग करने वाले हैं, अगर आप स्टॉप लॉस टारगेट लगाने वाले हैं, तो इसमें से आपको पाइवट डेटा काम आएगा। और इसी तरह से ग्लोबल न्यूज़ क्या चल रही है, इंडियन न्यूज़ क्या चल रही है, stock news क्या चल रही है, आज कौन से स्टॉक्स के रिजल्ट आने वाले हैं, तो ऐसी बहुत सारी जानकारी मैंने आपको इस वीडियो में दी। अगर आपको लगा है ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको डेली बेसिस पे चाहिए और ऐसी वीडियोस मैं लगातार बना के आपको भेजता रहूं, तो उसके लिए आप मुझे सपोर्ट कीजिए, मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ में जो बेल आइकन का बटन है वो भी दबा दें ताकि ऐसी वीडियोस मैं लगातार बनाता रहूं और आपको नोटिफिकेशन से भेजता रहूं। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपकी ट्रेडिंग के लिए आपको बेस्ट ऑफ लक।